हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा नौ, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर फोर समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास twelfth April two thousand twenty one. आज की वर्कशीट में हम क्या करने वाले हैं? आज की वर्कशीट में हम अपरिमेय संख्याओं को घटाना और जोड़ना सीखने वाले हैं। वैसे तो हमारे को नॉर्मल अगर हम देखें तो ऐड और सब्ट्रैक्ट हमें आता है, लेकिन अपरिमेय संख्या में ना थोड़ा अलग तरीके से होता है, तो आज हम वही सीखने वाले हैं। अब वो सीखेंगे कैसे? आज ना हमारे को दो जने दिए हुए हैं, एक मीना और एक राजू। तो ये दोनों कुछ बातचीत कर रहे हैं और इन्हीं की बातचीत में आपको पता है हम अपरिमेय संख्या को घटाना भी और जोड़ना भी सीख जाएंगे। तो चलिए पहले एक बार इनका देख लेते हैं ये क्या बात कर रहे हैं। देखो, मीना यहाँ पर कहती है, राजू क्या तुम बता सकते हो कि ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन कितना होता है? तो मीना ने ना राजू से क्वेश्चन पूछा कि बताओ ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन कितना होता है? तो राजू ने बोला बिल्कुल मीना, ये तो आसान सा है ना, ये तो कोई भी बता सकता है। तो राजू ने भी यही बोल दिया, बिल्कुल मीना, ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन बराबर होता है थर्टी फाइव के, पैंतीस के। तो कितने के आप ऐड करोगे ट्वेंटी में फिफ्टीन तो थर्टी फाइव ही तो आएगा। तो राजू ने भी बता दिया। अब मीना ने सोचा ये तो आसान क्वेश्चन है, तो राजू ने बता दिया। अब मीना ने कहा बहुत बढ़िया राजू, चलो अब बताओ कि three root two plus five root two कितना होगा। तो मीना ने क्या किया, क्वेश्चन को थोड़ा सा मुश्किल कर दिया राजू के लिए, और उसने क्या किया, यहाँ पर उसने परिमेय संख्या पूछी थी जोड़ने के लिए। अब उसने क्या किया, अपरिमेय संख्याएं पूछ ली कि बताओ ये कितना होगा। अब राजू बोलता है ये रूट थ्री रूट टू और फाइव रूट टू अपरिमेय संख्या ही है, है ना। मीना से पूछ रहा है, ही है ना मीना, पर यह तो मुझे कठिन लग रहा है। तो राजू ने पहले मीना से बोला कि ये तो अपरिमेय संख्या है। तो राजू को थोड़ा मुश्किल लगा इनको जोड़ने में। देखो ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन उसने बहुत जल्दी बता दिया, लेकिन ये उसे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। अब ध्यान से समझना, जो यहाँ पर मीना राजू को समझाएगी ना, वही आपको वर्कशीट में आगे काम आने वाला है। तो हम भी मीना से ही समझ लेते हैं कि वो अपरिमेय संख्याओं को कैसे जोड़ना सिखा रही है। ठीक है, देखो, अरे राजू घबराओ नहीं, देखो कितना आसान है, बस जो मैं पूछूं उसका जवाब देना। अब मीना राजू को बोलती है घबराओ मत, चलो मैं तुमसे कुछ और पूछती हूँ, बस उसका जवाब देते रहो, फिर तुम्हारा ये वाला आंसर खुद ही आ जाएगा। बताओ तीन त्रिभुज में अगर तुम पांच त्रिभुज जोड़ोगे तो कितने त्रिभुज होंगे। अब उसने पता है क्या किया मीना ने, जो वो रूट टू था ना, ये लिखा, उसने ये पूछा था ना, उसने क्या किया, इस रूट टू की जगह ना दोनों जगह त्रिभुज लगा दिए। तो अब तो आसान हो गया ना, अगर हम तीन त्रिभुज में पांच त्रिभुज जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो राजू भी बता पा रहा है तो आठ त्रिभुज आएगा, है ना, आप भी बता सकते हो आठ आएगा ना। तो उसने बोल दिया आठ त्रिभुज होगा। तो मीना ने बोला बहुत अच्छा, अब बताओ ग्यारह कितने स्टार बना दिए, ग्यारह स्टार में बीस स्टार जोड़ोगे तो कितना होगा। तो ये भी राजू के लिए आसान था, ग्यारह में बीस स्टार ही तो जोड़ने हैं। तो उसने बोला कितने हो जाएंगे, इकतीस।
सही है ना? राजू ने ये भी बता दिया। तो मीना बोलती है ठीक कहा, बिल्कुल इसी तरह थ्री रूट टू में फाइव रूट टू में यदि रूट टू को त्रिभुज की जगह ले लें तो three root two plus five root two कितना होगा। फिर मीना ने राजू को बोला अब तुम उसी तरह क्या करो, थ्री रूट टू और फाइव रूट टू जो मैंने तुम्हें जोड़ने को दिया था उसमें तुम रूट टू की जगह ना त्रिभुज ले लो। तो ठीक है, त्रिभुज ले लेते, राजू भी त्रिभुज ले लेगा। राजू ने त्रिभुज लिया, अब इन्हें जोड़ा, तीन में तीन त्रिभुज में पांच त्रिभुज जोड़े थे तो आठ त्रिभुज आए थे, और त्रिभुज माना किसी था रूट टू को, तो वापसी त्रिभुज की जगह रूट टू लिख दो, आंसर आ गया। तो राजू ने बोला एट रूट टू, और ऐसे ही उसने बोला eleven root two plus twenty root three होगा थर्टी वन रूट थ्री। ठीक कहा ना मीना? अब उसने ये स्टार वाले भी बता दिए। तो अब राजू को पता चल गया कि अगर हमारे को रूट वाले नंबर्स को ऐड करना है तो उनको या तो हम त्रिभुज मान लें या स्टार मान लें, कुछ भी मान सकते हो, ऐसा नहीं है यही दो मानना है, कुछ भी मान सकते हो। और उसके बाद जोड़ दो, फिर वापसी जो माना है उसकी जगह वही लिख दो, है ना। तो राजू ने दोनों आंसर अब फटाफट दे दिए। तो देखो ऊपर राजू को ये जोड़ने नहीं आते थे, पर मीना ने सिर्फ एक उदाहरण से उसको समझाया तो उसको जोड़ने आ गए। तो मीना ने कहा देखा आसान है ना, अब बताओ तीन त्रिभुज में अगर हम कितने छह स्टार को क्या जमा कर सकेंगे। अब मीना ने फिर एक क्वेश्चन पूछ लिया, कहती है क्या हम तीन त्रिभुज में छह स्टार्स को जोड़ सकते हैं। अब राजू बोलता है अरे ये तो अलग है, यानी त्रिभुज में स्टार को तो हम जोड़ नहीं सकते। बिल्कुल है ना, त्रिभुज अलग चीज है, स्टार अलग चीज है। तो राजू ने भी यही बोला कि ये दोनों तो अलग अलग है ना, तो इनको तो हम नहीं जोड़ सकते। तो मीना ने बोला बिल्कुल सही राजू, उसी तरीके से थ्री रूट टू में फाइव रूट थ्री को भी अलग अलग ही रखते हैं। तो उसने बोला कि अगर मैं आप तुमको बोलूँ थ्री रूट टू में फाइव रूट थ्री रखो जोड़ो तो नहीं जोड़ सकते, उनको हम क्या करते हैं अलग अलग रखते हैं। ठीक है, अब इससे हमें एक चीज़ क्या सीखने को मिली, वो ये मिली कि हम अपरिमेय संख्याओं को तभी जोड़ सकते हैं जब उनके रूट एक जैसे हों। लेकिन अगर उनके रूट अलग हुए, जैसे कि यहाँ पर है two root three root two और फाइव रूट थ्री है, तो हम अपरिमेय संख्याओं को नहीं जोड़ सकते, उनको हम अलग अलग रखते हैं। ठीक है ना। तो देखो मीना और राजू ने जो बातचीत की उससे हमारे को अपरिमेय संख्याओं को जोड़ना तो आ गया है, आ गया ना जोड़ना। चलिए आगे देखते हैं। कह रहे हैं तो देखा बच्चों अपरिमेय संख्याओं को जोड़ना कितना आसान है। इसी तरह हम अपरिमेय संख्याओं को घटा भी सकते हैं। तो देखा ना आपने, सच में अपरिमेय संख्याओं को जोड़ना तो बहुत आसान है।
तो घट, घटाना मुश्किल है क्या? नहीं, घटाना भी ऐसे ही ऐसे ही, बस कुछ नहीं करना, जहाँ आपने जोड़ा है ना वहाँ घटा देना। जैसे कि टेन रूट टू में से अगर आप सिक्स रूट टू घटाओगे तो रूट वाले नंबर सेम होने चाहिए, बस आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। टेन में से सिक्स गया तो four, four root two answer. Same ऐसी फिफ्टीन रूट सेवन में थ्री रूट सेवन घटाओगे तो फिफ्टीन में से थ्री गया तो ट्वेल्व और रूट सेवन ऐसी है, ठीक है। तो जब भी ये रूट वाले नंबर सेम होते हैं ना तभी आप घटा सकते हो या जोड़ सकते हो। तो आसान है ना अपरिमेय संख्या को घटाना और जोड़ना। चलिए आप कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, जब उन्होंने हमारे को समझा दिया मीना ने, तब कुछ क्वेश्चंस दे दिए। चलो अब क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। कह रहा है निम्न का मान ज्ञात कीजिए, twenty five root two plus six root two. सबसे पहले ये देखना है कि रूट वाली वैल्यू सेम है या नहीं, बिल्कुल सेम है। तो ट्वेंटी फाइव में सिक्स प्लस कर दो थर्टी वन, और ये रूट टू ऐसे ही रहेगा, ठीक है ना। सेकेंड है eight root five minus two root five, फिर रूट वाली वैल्यू सेम है लेकिन याद रखना बीच में माइनस है, तो एट में से टू गया तो सिक्स बचा और रूट फाइव ऐसे ही है, ठीक है। Nine root three minus three root three तो six root three, twelve root six plus eighteen root six, दोनों की रूट की वैल्यू सेम है तो ट्वेल्व में एटीन को प्लस कर देते हैं थर्टी आ जाएगा और रूट सिक्स ऐसी है। Seventeen root eleven plus three root eleven, तो सेवनटीन में थ्री को प्लस किया तो ट्वेंटी रूट इलेवन ऐसी है, ठीक है। Seven root three minus six root three one root three, या फिर आप इसको रूट थ्री भी लिख सकते हो, ठीक है ना। तो देखो मीना ने राजू को समझाया और उससे हमको भी समझ में आ गया कि अपरिमेय संख्याओं को जोड़ते कैसे और घटाते कैसे। अब आता है यहाँ पर होमवर्क क्वेश्चन। दो क्वेश्चंस मैं आपको दूंगी, ठीक है। तो एक है आपके पास four root two plus nine root two, एक है आपके पास थर्टीन रूट फाइव माइनस का फाइव रूट फाइव। दोनों मैंने आसान आसान दिए, तो मुझे कमेंट करके बताना ज़रूर इन दोनों के क्या आंसर है, ठीक है। और एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगी, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था अपनी कि मैंने हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए क्लास नाइन्थ के लिए स्पेशली एक अलग से चैनल स्टार्ट बनाया है जिसमें मैं आपको स्टार्टिंग से पढ़ा रही हूँ एनसीईआरटी, है ना। तो मैं बता देती हूँ, चैनल का नाम है मेरा Maths By Shweta. तो जिनको भी एनसीईआरटी स्टार्टिंग से करनी है तो वो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपनी एनसीईआरटी से चैप्टर्स को स्टार्ट कर दें, ठीक है। Maths By Shweta कक्षा नौ गणित। तो इस चैनल पे आपको एनसीईआरटी की सारी हिंदी मीडियम में वीडियोस मिलेंगी, जो भी आपका नाइन्थ का कोर्स है पूरा हिंदी मीडियम का, सपोर्ट मटेरियल भी है आपके पास, प्रैक्टिस पेपर्स जो आएंगे सब कुछ हिंदी मीडियम में आपको इस चैनल पे मिलेगा, ठीक है। तो आप अपनी पढ़ाई जल्द से जल्द शुरू कर दीजिए नाइन्थ क्लास की, ठीक है ना। चलिए अब जो वर्कशीट नंबर फाइव है वो हम कब करेंगे, अपनी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस क्वेश्चन का आंसर भी देना है, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.